तो welcome guys, आज हम लोग देखने वाले हैं कि कैसे हम लोग गोयाबी टेम्पलेट्स के अंदर एक SEO ready जो है हमने सेलेक्ट किया है। उसके अंदर एक ब्लॉगर टेम्पलेट है जिसका नाम है teckyx, ठीक है। एक्चुअली यही है TECKYX blogger template है ना। मेरे को देखने में बहुत अच्छी लगी। ये देखिए उसकी एक डेमो बहुत बढ़िया है, कोई दिक्कत नहीं है। और आज हम लोग इसी को कस्टमाइज़ करने वाले हैं अपने हिसाब से। तो चलिए हम लोग इसको बाय तो बिल्कुल नहीं करने वाले हैं, ठीक है। मैं आपको इसकी डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, लेकिन ऐसा दिखता है फ्री में। हम लोग इसको डाउनलोड करेंगे और ये हो गया है डाउनलोड। और इसको ओपन कर लेते हैं फटाक से। यहीं से हम लोग इसको एक्सट्रैक्ट कर लेता हूँ। तो मिल गया मेरे को यहाँ पर थीम, ये है उसका थीम। मैं इसको एक सेकेंड ओपन विथ कर देता हूँ डिफ़ॉल्ट में, हाँ। और इसका नाम है TECKYX। और इस कोड को आपको पता ही है क्या करना रहता है, हमेशा इसको कॉपी करना रहता है। और सिंपली एक ब्लॉगर में जाना है आपको, अपना लेआउट के अंदर जाना है। तो मैं सिंपली यहाँ पर क्या करने वाला हूँ, एक न्यू ब्लॉग क्रिएट करने वाला हूँ CKYX, ठीक है। तो यही हम लोग नाम देंगे फिलहाल के लिए, और इसका नाम है। और एक सेकंड में माइक को जो है कॉलर में लगा लेता हूँ। अब ठीक है, हो सकता है आपको आवाज़ थोड़ी सी कम आ रही हो, बट ठीक है। ओके, तो ये save is not programmer. तो अब हम लोग क्या करेंगे, हम लोग थीम के अंदर आएंगे। थीम के अंदर आते ही हम लोग इसमें राइट क्लिक करके एडिट एज HTML करते हैं और सिंपली ये पूरे कोड को भग बोल के हटा देते हैं। और फिर पेस्ट करने के बाद सिंपली सेव में क्लिक करते हैं। सेव करने के बाद आपको एक चीज़ और करनी है, मैं आपको बताने वाला हूँ। अब हम लोग को क्या करना है, हमको सबसे पहले ये सब हटा देना है, ये कमेंट्स, ठीक है, क्योंकि ये बेफालतू में उन लोग बहुत सारी बैकलिंक्स ले लेते हैं, ठीक है। आप क्या करना, ये कॉपी कर लेना और फिर इतना चीज़ को हटा देना और कंट्रोल F दबा के इसको फाइंड कर लेना। अब देखिए कितनी कितनी जगह आपको ये बैकलिंक की तरह ही मिलेगा, 3 4 2 3 3 जगह है। तो ये बैकलिंक की तरह काम होता है एक तरीके से, इसको नहीं लेना चाहिए हमको, ठीक है। और इसको भी सेव कर देता हूँ मैं, कमेंट जो हटाया था उसके बाद।
इतना करने के बाद आपको सबसे पहला काम करना होता है मेटा डेटा बनाना, मेटा टैग्स को एम्बेड करना, ठीक है। और उसको करने से अच्छा है पहले हम लोग थीम सेट कर लें, फिर SEO के काम करेंगे, है ना। तो थीम कुछ इस तरीके से दिख रही है, जो कि हम लोग का कंटेंट कुछ भी नहीं है इसलिए ये ऐसा दिख रहा है। तो हम लोग क्या करेंगे, हम लोग थीम में आएंगे और सेटिंग्स में आके हम लोग डेमो के कंटेंट को इंपोर्ट कर लेंगे। जैसा कि आपने मेरी पहली सीरीज़ में अगर देखा होगा, इस वीडियोस में और भी थीम सीरीज़ हैं, आप प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। तो हम लोग क्या करते हैं, हम लोग एक कंटेंट बना के रखें, हम लोग सिंपली उसको इंपोर्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर ये डेमो कंटेंट का फाइल है, हम लोग इसको इंपोर्ट कर लेंगे। तो हमारे 20 पोस्ट हैं I guess, तो वो इंपोर्ट हो जाते हैं। और यहाँ पर फिर आके हम लोग रिफ्रेश करेंगे तो ये देखिए कुछ इस तरीके से दिख रहा है। मुझे पर्सनली बहुत अच्छा दिख रहा है। बस 1 2 3 4 5 6 7 7 दिख रहे हैं, 8वां भी आना जरूरी है ताकि लोड मोर मतलब अच्छा दिखे, ये जगह फिल हो जाए। तो हम लोग सेटिंग्स में आएंगे, लेआउट में आएंगे और हम ब्लॉग पोस्ट में आएंगे। यहाँ पर 7 के बदले 8 करके आप 10 भी कर सकते हैं, इवन नंबर्स पे ही रखिए, ठीक है। ये हो गया, देखिए 10 पोस्ट दिख रहे हैं, बहुत अच्छा दिख रहा है। अब हम लोग को क्या करना है, हमको ये सब्सक्राइबर्स वाले पोस्ट के बदले आपका यूट्यूब चैनल है तो आप उसकी लिंक डाल सकते हैं, बट हमको अभी के लिए ये नहीं चाहिए तो हम इसको हटाएंगे। तो हम लोग चलते हैं लेआउट में, यहाँ सब्सक्राइबर्स का बटन है, हम लोग इसको रिमूव कर देंगे, है ना। और एड स्पेस भी दिया है, आप चाहें तो अपने ऐड के कोड को डायरेक्ट यहाँ ला के पेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। ये पूरा हटा के कंट्रोल ए करके हटा लीजिएगा, फिर आप अपना एड्स पेस्ट कर सकते हैं, बट फिलहाल के लिए हमको ये भी नहीं चाहिए। सोशल प्लगइन्स को आपको एडिट करना है और सिंपली यहाँ पर नीचे आके आपकी जो जो लिंक्स हैं, ठीक है, जिस जिस प्लेटफॉर्म्स पे आपके लिंक्स हैं, आप सिंपली उसमें एडिट करके वो लिंक पेस्ट कर लीजिएगा। जैसे फेसबुक का आपका लिंक होगा तो आपको फेसबुक का अपना लिंक पेस्ट करना है, ट्विटर में एडिट करने के बाद आपको ट्विटर का लिंक पेस्ट करना है, व्हाट्सएप और रेडिट, पिंटरेस्ट, Instagram, यूट्यूब सबका। और मान लीजिए आपका किसी का नहीं है, जैसे वीके में आपने अगर नहीं किया है सपोज, तो आपको सिंपली डिलीट कर देना है। और यूट्यूब में भी नहीं है तो आप इसको भी डिलीट कर सकते हैं, ठीक है। बहुत सिंपल है, समझ गए। और उसके बाद फिर आपको यहाँ पर सेव करना है, ये भी सेव करना है और फिर पूरा सेव कर देना है।
समझ गया आपको क्या करना है, ठीक है। तो ये सोशल प्लगइन्स उस तरीके से काम करते हैं। सोशल प्लगइन्स के बाद आती है हमारी यहाँ पर जो है हमको लेटेस्ट एंड टेक्स्ट लिखा है, यानी ये लेटेस्ट पोस्ट जो है वो हमारे दिखाएगा। लेकिन जो देखिए यहाँ पर टेक्नोलॉजी इसने वो रखा है, लेकिन हमारे कोई पोस्ट जो है, आपको बता देता हूँ कि हमारे पोस्ट जो हैं वो 3 कैटेगरीज में बटे हैं। मैं इसको रिफ्रेश कर देता हूँ, ठीक है। 3 कैटेगरीज हैं जो कि हैं ग्रुप 1, ग्रुप 2 एंड ग्रुप 3। तो मैं आपको उस हिसाब से बताऊंगा, आपके जो भी ग्रुप्स हैं जैसे हेल्थ, टेक, तो आपको उस हिसाब से इसको अरेंज करना पड़ेगा। मैं आपको डेमो दिखाता हूँ। एक ग्रुप 1 है जैसे, तो अब हमको अपना यहाँ पर ग्रुप 1 का पोस्ट चाहिए, तो मतलब समझ रहे हो ना, एक कैटेगरी बन जाएगी कि ग्रुप 1 का पहला पोस्ट आ जाएगा, फिर नीचे ग्रुप 2 का भी बनाएंगे, तो समझ गए होगे आप। इसको एडिट करना है आपको, और यहाँ पर ये जो लिखा है इसको मैं लिखूंगा ग्रुप 1, है ना। एक बार मैं चेक कर लेता हूँ जी ग्रुप 1 वही है कि नहीं है। तो मैं इसके अंदर घुसता हूँ पोस्ट के और जस्ट चेक कर लेते हैं। तो ग्रुप 1 ये है टैग, ग्रुप 1 एंड सेव। तो ये लेटेस्ट एंड टैग के नाम से डल गया है, बट चेंज कर लेंगे। तो ये देखिए, तो ये आ गए हमारे ग्रुप 1 के पोस्ट, ठीक है। टोटल 5 पोस्ट हैं, इसलिए इसमें इतने से ही दिखा रहे हैं, ठीक है। तो हमको और चाहिए, ठीक है, एक में तो मन नहीं भरेगा। तो ये हो गया हमारा ग्रुप 1। तो मैं इसको सिंपली से एडिट करके ग्रुप 1 सेव कर देता हूँ। और हाँ, आपको अगर मेरी वीडियोस जो हैं एड फ्री देखनी है ना, क्योंकि बहुत लोग बोल रहे थे एड्स आ रही हैं, एड्स आ रही हैं वीडियो में, तो मैं डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दे रहा हूँ यूट्यूब का, वो आप डाउनलोड कर लेना। तो फिर कोई दिक्कत नहीं है, साइन इन वाइन इन करने की ज़रूरत नहीं है, है ना। और करना चाहें तो उसका भी मैं आपको दे देता हूँ, साइन इन का भी एक ऐप है वो भी, है ना, उसको कर लीजिएगा डाउनलोड, इंस्टॉल, और बस फिर एंजॉय कीजिएगा एड फ्री यूट्यूब। सेकेंड है हमारा ग्रुप 2। तो हम ग्रुप 2 बनाएंगे, तो उससे पहले मैं आपको बता दूं, आपको एक कोड कॉपी कर लेना है, ठीक है। और फिर ऐड अ गैजेट में जाना है और HTML JavaScript select करके यहाँ पेस्ट कर देनी है। और यहाँ पर आपको ग्रुप, मेरा ग्रुप 2 है, आपका जो दूसरा होगा सेम टू सेम लिखना है, ठीक है। अब मान लीजिए आपका, मैं आपको एक और चीज़ दिखा रहा हूँ, ग्रुप 2 सेव, ठीक है। तो ये ग्रुप 2 नीचे आ गया है ना। अब देखिए, मान लीजिए इसको सेव करना पड़ेगा बोल रहा है, ठीक है, सेव हो गया।
है ना। अब देखिए क्या होगा कि मान लीजिए मेरे एक पोस्ट के अंदर जो टैग है वो है डेली अपडेट्स, लेकिन इसके बीच में स्पेस है, तो एक्चुअली में सेव वैसा नहीं आएगा। फिर जैसे मैं आपको बताता हूँ, एक सेकेंड, इसको मैं कॉपी किया और ऐड गैजेट किया और मेरे को मान लो डेली अपडेट्स के पोस्ट चाहिए जिसके बीच में स्पेस है, ये डेली अपडेट्स, ये देखिए टैग के बीच में स्पेस है, लेकिन जब मैं इसको क्या करूँगा, अब यहाँ पर कॉपी कर लेता हूँ डेली अपडेट्स, सो ये रहा डेली अपडेट्स, है ना। तो अब देखिए मैं कोई परसेंटेज 20 जो कि कोडिंग के लैंग्वेज में एक स्पेस को रिप्रेजेंट करता है गूगल के URL बार में, ठीक है। तो आपको स्पेस के बदले परसेंटेज 20 यूज़ करना है और ये सब कैपिटल और स्मॉल का भी ध्यान रखिएगा, जो आपने यूज़ किया उसी तरीके से ही यूज़ कीजिएगा, नहीं तो पोस्ट आपके शो नहीं हो सकते, ठीक है। ये सबको आपको धीरे धीरे ध्यान रखना है। अगर कुछ पोस्ट आपके शो नहीं हो रहे हैं इसका मतलब आपने यही गलती की है, ठीक है। तो जैसे डेली अपडेट्स अभी हम लोग सेट किए हैं, तो ये देखिए डेली अपडेट्स के अब पोस्ट आने लग गए। तो ये सब छोटी छोटी बातें आपको ध्यान रखनी है, है ना। यहाँ पर सिर्फ मेरे हर कैटेगरी में 5 पोस्ट है, इसलिए ऐसे अजीब सा दिख रहा है, बट कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। वो आपके जब पोस्ट आप भरते रहेंगे तो सब ठीक हो जाएगा। और क्या करना है, अब देखिए यहाँ पर सबसे ऊपर आएंगे ना तो यहाँ आपको लिंक लिस्ट मिलेगी सोशल टॉप। आप सोशल बार में जो आपके अकाउंट्स हैं फेसबुक, ट्विटर, Instagram, पिंटरेस्ट, ये सबको आप एडिट कर सकते हैं। यहीं से एडिट क्लिक करके सेव करना है आपको लिंक्स डाल के, ठीक है। ये भी आपको मैं नहीं बताता, होप करता हूँ आपको आता ही होगा। अब ये अबाउट होम कॉन्टैक्ट पेज को आपको बनाने हैं, जो कि पेजेस के सेक्शन में जाके हम लोग न्यू पेज जनरेट करते हैं, ठीक है। तो यहाँ से आपको बना लेने हैं अपने पेजेस। जैसे यहाँ पर अबाउट और कॉन्टैक्ट है, तो मैं जैसे अबाउट की लिंक को कॉपी कर लूँगा और फिर जब मैं अपने लेआउट में जाऊँगा तो मैं यहाँ पर लिंक लिस्ट में एडिट करने के बाद अबाउट का जो पेज है उसके बदले मैं अपनी लिंक पेस्ट कर दूंगा और सेव कर दूंगा, और फिर सेव पे क्लिक करूंगा और यहाँ आके अब रिफ्रेश करूंगा तो ये अबाउट का जो लिंक है वो मेरे पेज से कनेक्ट हो गया है। ये अबाउट अस है ना, ये ऐसी पेज डेमो का। तो आपको ये भी एडिट करके अपने पेजेस को लगा लेने हैं। अबाउट होता है, कॉन्टैक्ट होता है, disclaimer, privacy policy, site map, 5 page तो आपको रखनी है, ठीक है। इसका हो गया आपका। अब फेविकॉन भी बदलना है, तो ये जो है इमेज आपको बदलनी है, ठीक है। तो आपको सेटिंग में आना है, फेव आइकन आपको सिलेक्ट करना है और यहाँ पर आपको एक अपलोड करनी है फेव आइकन, ठीक है। फेव आइकन आपको बना के रखना है, आप कहीं से भी बना सकते हैं, कैनवा वगैरह से। और फिलहाल मेरे पास है क्या फेव आइकन, तो ये इसको सेव कर देते हैं और आपका जो फेव आइकन होगा वो यहाँ लोड हो जाएगा। जस्ट वेट करना, वो बदल जाएगा। सेव हुआ कि नहीं, सेव हो गया। और कोई नहीं, अभी लोड नहीं हो रहा, कुछ 2-3 मिनट में लोड हो जाता है, इतना कोई बड़ी बात नहीं है। आ गया, देखिए फेव आइकन भी आ गया है ना। अब हमको क्या करना है, अब हमको मेटा डिस्क्रिप्शंस और ये सब ऐड वगैरह हैं, इसको भी आप ऐड कर सकते हैं। अब देखिए एडिट लेआउट में गया और यहाँ पर आप देखेंगे कि क्या चेंज करना है हमको, ये लोगो चेंज करना है। लोगो चेंज करना है तो ये टैकी नाम से लिखा है, आपको इसको एडिट करना है। और यहाँ पर आपको जो है अपलोड करने के बदले आप चाहें तो ये इमेज को पहले रिमूव कर लें, है ना। और उसके बाद अब हम लोग क्या करेंगे कि मैं सिर्फ अपना नाम चाहता हूँ, तो ये मेरा टैकी नाम है जो ब्लॉग का यही आए, बस मैं यही चाहता हूँ, ठीक है। तो अगर मैं इसको अपलोड करूँगा और रिफ्रेश, तो ये देखिए इतना छोटा सा आ रहा है। लेकिन हमको क्या चाहिए, अब देखो, अब कोडिंग वाली पार्ट आपको सिखाता हूँ मैं। आप चाहें तो अपनी इमेज लगा सकते हैं, ठीक है, बट अब कोड कैसे करना है कुछ आपको सीखना भी ज़रूरी है। तो राइट क्लिक करके हम लोग इंस्पेक्ट एलिमेंट करेंगे, ठीक है, और इसको मैं रिस्पॉन्सिव सिलेक्ट करके इसको फुल विड्थ में ले लूँगा। और अपने ये जो बॉक्स है, ठीक है, ये आपका ऐसे आ रहा होगा जब आप इंस्पेक्ट एलिमेंट करेंगे तो, है ना, तो आपको टेंशन नहीं लेनी। अब देखिए हमने क्या किया, टैकी सिलेक्ट है, देखिए ये होता है सिलेक्ट करने का एलिमेंट। इसको दबाएंगे तो आप कहीं भी होवर करेंगे तो आप एक एक एलिमेंट की नॉलेज ले सकते हैं। अब हमको ये टैकी का कलर बड़ा करना है, कलर वाइट करना है और इसको बड़ा करना है, हम इसमें क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ये केस के अंदर आता है डिव, जिसका क्लास है header with gadget. I know जिनको कोडिंग नहीं आती वो थोड़ा सा घबरा रहे हैं, बट आसान है, सीख लो, ठीक है। और देखिए सब जगह में एक चीज कॉमन होती है, वो होती है आईडी। आईडी सिंगल होती है हर एक एलिमेंट की। जैसे इसकी आईडी अलग होगी तो इसकी आईडी भी अलग होगी, ठीक है, सबकी आईडी अलग होती है, ठीक है। इसकी आईडी भी अलग होगी, इसकी आईडी देखिए यहाँ पर लिखा है मेन मेन्यू, है ना, तो ये देखिए ये आईडी, तो ये आईडी का खेल होते हैं, ठीक है। हमको क्या करना है, हमको ये टेकी सिलेक्ट करना है और ये हेडर विद गैजेट की आईडी जो है इसको हम लोग कॉपी कर लेंगे, हेडर लोगो, इतने पार्ट को हम लोग कॉपी करेंगे, ठीक है। और हमको क्या बदलना है वो देखिए, हम नीचे आएंगे और देखिए हमको क्या बदलना है, हमको ये बदलना है कलर। हमको कलर जो है वो वाइट चाहिए, और ये एलिमेंट को टारगेट नहीं किया है, एक सेकेंड। तो अब हम लोग टेकी के एलिमेंट को वाइट करना है, तो डॉट हेडर लोगो H1, हमको ये चीज को सर्च करना है, देख रहे हो, इसको कॉपी करना है आपको होवर करने के बाद। और ये इसका कलर हमको क्या करना है, हमको इसका कलर जो है वाइट चाहिए, और इसका जो साइज होगा फॉन्ट साइज, या आप चाहें तो लाइन ऑफ हाइट, तो फॉन्ट साइज को हम लोग इसको बढ़ाएंगे एटलीस्ट 35, या आप अपने हिसाब से 40 भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हम लोग इसको देख लीजिए, अब कोड को यहाँ पर ऐसे ही रहने दीजिएगा और लेआउट में जाके थीम में जाके कुछ और सीख रहे हैं ना नया, इसलिए बता रहा हूँ आपको। एडिट एस HTML में जाके अब हम लोग जो कॉपी किए थे उसको मैं देखिए पेस्ट कर दिया, डॉट हेडर लोगो, ये जूम कर देता हूँ, ये देखिए ये पेस्ट किया, एंटर किया, अब ये आ गया यहाँ पर ये येलो, ठीक है। कलर जो है इसमें मैनुअली सेटेड नहीं है, टाइटल डॉट कलर जो है इसने चूज करके रखा है, बट हम लोग इतने पार्ट को मिटा देंगे, है ना, मिटाया। और अब मैं इसमें अपना हैश कोड लगाऊंगा, वाइट कलर का होता है FFFFF 6 बार, ठीक है। तो ये हो गया 5 और ये 6। फॉन्ट साइज हम लोग चाहते थे 40, तो 40 और सेव। सेव होने के बाद हम लोग को वेट करना है। तो ये थोड़ी सी कोडिंग पार्ट भी आपको समझ आ रही होगी ना, और बहुत कुछ कर सकते हो यार, आपको मैं दिखाऊं कोडिंग से क्या नहीं हो सकता है। ये देखिए, आपको मान लीजिए ये इमेज कोई भी एक पोस्ट की इमेज में लेके चलता हूँ, जैसे रिसेंट पोस्ट है, ठीक है, तो इसमें क्लिक किया, देखिए ये इमेज आ गया, है ना। अब हम लोग इमेज में क्या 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 कर सकते हैं आपको पता है, हम लोग इसमें ट्रांसमिशन ऐड कर सकते हैं, ठीक है, ट्रांजिशन ऐड कर सकते हैं, और ट्रांजिशन ऑफ ट्रांसफॉर्म स्केल, यार डायरेक्ट ट्रांसफॉर्म ही कर देता हूँ, चलो ट्रांसफॉर्म स्केल, स्केल की वैल्यू 1.5। अब इस पे क्या हुआ है, ट्रांसफॉर्म स्केल जब ऐड होगा, ठीक है, तो अब आप किसी इमेज पे जब होवर करेंगे ना तो वो थोड़ी सी ऊपर हो जाएगी, ठीक है। और बहुत कुछ है, देखिए रोटेट 3D, ठीक है, इमेज को हम लोग बहुत कुछ कर सकते हैं, है ना, स्केल एक्स स्केल वाई, देख रहे हैं ना, अब चेंज होते जा रही है इमेज। स्केल बेसिकली वही होता है कि हम लोग जो है इसको उठाना चाह रहे हैं फोटो को थोड़ा सा, है ना। तो ये सब चीज़ें आपको कोडिंग के थ्रू ही पता चलेंगी और अच्छे से। अभी मैं आपको उतना कंफ्यूज नहीं करूँगा, ये आपके उसके <laughs> कोर्स के बाहर है, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग चलो कोडिंग के लिए आपको सीखना होगा तो मैं आपको और सिखाऊंगा। फिलहाल आपको ये इतना अभी जो मेन हम लोग सीखना चाह रहे थे वो था कि ये हम लोग बड़ा हो गया, देखिए अब सेव हो गया। रिफ्रेश करने के बाद ये चीज़ हम लोग अभी एडिट किए ना, थीम में सेव किए, तो ये सेव हो गया। तो ये हो गया। और मान लो यार कभी आपने ऐसी चीज़ देख ली जो आप लेआउट से एडिट नहीं कर सकते, है ना। ये सब बेसिक्स आपको बता रहा हूँ, मेरे को पता है थोड़ा सा बोर हो सकते हो, लेकिन ये सब आप ही के काम है ये इन फ्यूचर। अब मान लो यार देखो मेरे को यहाँ पर मेन मेन्यू दिया है, लेकिन इसके अंदर ना प्लस का बटन नहीं है, ऐड अ गैजेट वाला बटन नहीं है, या कहीं भी ये देखिए मेन पोस्ट के अंदर ऐड अ गैजेट का बटन नहीं है, मेरे को पोस्ट के नीचे ऊपर ऐड लगानी है, कैसे लगाऊं, कैसे लगाऊं बताओ। तो कैसे करना है ये मैं आपको बताऊंगा। मेन पोस्ट ये वर्ड आपको सर्च करना है, मेन POSTS, ये आपको अपने एडिट एज HTML में जाके सर्च करना है। कंट्रोल F, यहाँ लिखूंगा मैं मेन पोस्ट, है ना। अब देखिए जैसी सर्च किया ये आ गया पहले में, आईडी इसकी मेन है, मैक्स विड्थ गैजेट जो है वो 1 है, शो एड एलिमेंट जो है वो यस है, लेकिन हम लोग के केस में हमको मैक्स विड्थ गैजेट जो है वो 5 रख दिया मैंने, है ना। और उसके नीचे आएगा तो लॉक्ड लिखा है, तो आप इसको लॉक को चाहें तो हटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है, और उससे कुछ होगा नहीं, है ना। लॉक से मतलब क्या है, आप इसको रिमूव करना चाहते हैं तो आप इसको अनलॉक करें, फॉल्स कर दें बस उसकी वैल्यू, लेकिन कोई अपने ब्लॉग पोस्ट को क्यों रिमूव करना चाहेगा, ऑफ कोर्स ये बात यही है। अब मैंने इधर देखिए मैक्स विड्थ गैजेट की वैल्यू चेंज की जैसी, अब मैं लेआउट में आऊंगा, अब देखिए मेन पोस्ट के अंदर ऐड गैजेट का ऑप्शन आ गया। तो ये सब बेसिक चीज़ें आपको मैं सिखाना चाह रहा था ताकि आप भी समझे। और ये देखिए यहाँ पर एड्स को भी आप चाहें तो इसको हटा के अपने ऐड कोड को पेस्ट करें, जिसका विड्थ है 728 × 90, ठीक है। और क्या सीख सकते हैं अब, लेबल्स, कैटेगरीज और टैग्स। तो अब हम लोग क्या हटाना है आपको, ये जो हटाना है ना, इसके लिए मेरी वीडियो है, आप उसको कैसे हटाना है आप मेरी वीडियो देख के हटा सकते हैं। आप लिखेंगे Mr Programmer क्या फुटर कॉपीराइट, फुटर क्रेडिट्स भी लिखेंगे तो मेरी वीडियो आ जाएगी चैनल पे ही, ठीक है। अब हमको करना है क्या, हमको लेबल सिलेक्ट करना है, तो लेबल्स को एडिट कर लेते हैं। और यहाँ पर आप जो लेबल दिखाना चाहते हैं आप उनको सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। मैं अगर दिखाऊं तो और पॉपुलर पोस्ट यहाँ पर आप चाहें तो कितना दिखाना चाहते हैं वो भी आप सिलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल हमारा कोई पॉपुलर पोस्ट है नहीं, ठीक है। तो ये देखिए लेबल्स आ गया, पॉपुलर पोस्ट अभी है नहीं, जैसी कोई पॉपुलर होगा तो वो आ जाएगा। तो इस थीम के लिए ये बचा है बस अब आखिरी, तो इसको कैसे एडिट करना है ये भी देख ले। तो हमको आना है अपने वापस से मेन मेन्यू वाली लिस्ट में, यहाँ एडिट करना है हमको, और यहाँ पर हमको एडिट करना है। देखिए मैं पहले सब डिलीट कर देता हूँ। अब हमको ऐड करना है, ठीक है। अब मान लीजिए मेरे को ग्रुप 1 ऐड करना है, तो मैं क्या करूँगा, सिंपली लिखूंगा ग्रुप 1, है ना, और ग्रुप 1 की लिंक इसको मैं कॉपी कर लूंगा और यहाँ पर आके इसको पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। और मैक्स रिजल्ट्स 9 के बदले मैं इतना पार्ट रिमूव कर दूंगा और इसको सेव करूंगा, ठीक है। और फिर सेम मेरे को ग्रुप 2 और ग्रुप 3 के लिंक भी बनाने, तो मैं ग्रुप 2 और 3 लिख दूंगा, ग्रुप 2, और इसके बाद आता है ग्रुप 3, ग्रुप 3, और फिर इसको भी पेस्ट करके ग्रुप 3 सेव, ठीक है। तो ये था हमारा नॉन ड्रॉप डाउन मेन्यूज कैसे बनाते हैं, ये हो गया। अब मान लो मेरे को एक ड्रॉप डाउन मेन्यू भी बनाना है जिसका नाम मैं मोर रखना चाहता हूँ, या कोई भी हो सकता है, वो टिप्स हो सकता है, उसके अंदर के कैटेगरीज हो जैसे मेरे वेबसाइट में होते हैं, ठीक है। तो मेरे वेबसाइट में अगर मैं आपको ड्रॉप डाउन दिखाऊँ तो ये वर्डप्रेस पे शिफ्ट कर लिया मैंने ब्लॉगर पे, ठीक है। और अगर आपको वर्डप्रेस पे शिफ्ट करना है तो इसके ऊपर भी मैंने वीडियो बना रखी है फ्री में, 3 महीने के लिए है अभी गूगल क्लाउड होस्टिंग। तो ये देखिए इसको ड्रॉप डाउन बोलते हैं, ठीक है। टिप्स के अंदर भी ड्रॉप डाउन है, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, ड्रॉप डाउन बनाएंगे। तो इसमें कैसे ड्रॉप डाउन बनेगा, हमको एडिट करना है और यहाँ पर आने के बाद हमको ऐड न्यू आइटम में करना है और यहाँ पर लिखना है मोर, ठीक है। Let suppose मेरे को मोर का ड्रॉप डाउन बनाना है और यहाँ हैश डाल दिया, मैं सेव करूंगा। अब फिर से ऐड न्यू आइटम करना है और यहाँ पर आपको अंडरस्कोर डालना है। एक अंडरस्कोर डालेंगे तो इसका मतलब ये मोर के अंदर आ रहा है, ठीक है। मोर के अंदर मैं डाल देता हूँ, चलो ग्रुप 1 वापस से, क्योंकि मेरे पास नहीं है URLs, तो मैं ऐसे ही डाल के दिखा रहा हूँ आपको। अभी आपको अपने हिसाब से सेट करना है।
ठीक है, ये भी सेव। फिर इसको रिफ्रेश करेंगे, अब देखिए आ गया मोर। अब मान लो मेरे को मोर के अंदर भी और भी सब कैटेगरी बनानी है, तो ये भी एक फाइनल स्टेप है, इसको भी देख लीजिए। अब हमको क्या करना है, अब हमको ऐड न्यू आइटम करना है और एक और आपको मोर लिख दिया। मान लो मैं अपने एग्जाम्पल के लिए मोर ही लिखते जा रहा हूँ, आप समझ जाओगे आपको क्या डालना है। और हैश डाल दिया क्योंकि मैं नहीं चाहता वो कहीं रीडायरेक्ट करे। फिर इसके अंदर मेरे को डबल अंडरस्कोर डालना है, ठीक है। डबल अंडरस्कोर डालने के बाद क्या होगा, ये मोर के अंदर वाली कैटेगरी बन जाएगी। तो फिर से मैं ग्रुप डाल दिया, ग्रुप 1, ठीक है, और फिर मैंने उसका URL डाल दिया। ऐसी करके एक और डबल अंडरस्कोर डालूंगा तो ग्रुप 2, ग्रुप 2, और ये पेस्ट और सेव, रिफ्रेश। अब देखिए मोर आया, उसके अंदर भी एक मोर आ गया, ये भी काम कर रहे हैं, ठीक है। तो और क्या बचा, और कुछ बचा क्या, थीम के अंदर चल के देख लेते हैं। ये भी ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। ये भी देखिए पॉपुलर पोस्ट भी चालू हो गया आना, है ना। और बस ये थीम में इतना ही था। ये कम्प्लीटली मोबाइल फ्रेंडली थीम है।